घूमते हुए पहाड़ों के दरमियान बसे हुए एक पुराने गाँव में आमना नाम की एक अकीदतमंद माँ और उसका प्यारा बेटा Yusuf रहता था। वो अल्लाह के मोजज़ात पर अटल ईमान के लिए मशहूर थे और एक दूसरे के लिए उनकी मोहब्बत पूरी कम्युनिटी में मशहूर थी। Yusuf एक क्यूरियस और एडवेंचरस बॉय था जो हमेशा न्यू एडवेंचर करने के लिए बेचैन रहता था। एक दिन जब वो जंगल की गहराई में दाखिल हुआ तो उसका सामना एक जहरीले सांप से हुआ। खौफ ने उसके दिल को अपनी लपेट में ले लिया और वो ठोकर खाता हुआ एक छुपे हुए गड्ढे में जा गिरा। मदद के लिए उसकी चीखें दरख्तों से गूंज रही थीं जब वो ज़ख्मी और फंस गया था। घर में आमना का दिल परेशानी से डूब गया क्योंकि उसे महसूस हुआ कि कुछ गलत है। उसने अल्लाह की रहनुमाई पर भरोसा करते हुए चलना स्टार्ट किया और जंगल तक जा पहुंची। वो चलते चलते उस गड्ढे के किनारे पहुंच गई जहां Yusuf लेटा था। उसके गालों पर आंसू बह रहे थे। उसने अल्लाह से अपने कीमती बेटे को बचाने के लिए मुआजिज़े की दुआ की। गांव में Yusuf की गुमशुदगी की खबर फैल गई और जल्द ही गड्ढे के गिर्द एक भीड़ जमा हो गई और हर किसी ने अल्लाह से मुआजिज़े के लिए दुआ की। जैसे जैसे सूरज गुरूब होता गया, जंगल गहरा होता गया और उम्मीद ख़त्म होने लगी। अचानक ही गड्ढे से एक नरम चमक निकली जो नीचे से फैली हुई एक चमकीली सीढ़ी को ज़ाहिर करती है। Yusuf सीढ़ी पर चढ़ा और मोजज़ाना तौर पर ठीक हो गया। Yusuf के गड्ढे से निकलते ही गांव वाले खौफज़दा हो गए और वो जानते थे कि, कि अल्लाह की तरफ से ही मदद है। आमना ने अपने बेटे को मजबूती से थाम लिया और अल्लाह का शुक्र अदा किया। मेरे प्यारे दोस्तों, ये कहानी एक प्यारी मीरास बन गई जिसने हम सबको अल्लाह की मोजज़ात की याद दिलाई। खुशी और गम के वक्त गांव वाले अपने अटल ईमान की तरफ मुतवज्जा हुए, ये जानते हुए कि तवक्कुल और अकीदत के साथ अल्लाह के मोजज़ात उनकी ज़िंदगी के तारीक लम्हात को भी रोशन कर सकते हैं। Thank you. Like, share and subscribe my channel.